Good morning students, welcome to our class. Today we are going to discuss about a chapter, class 5th English, chapter number 1, We Sell Overcome. यह जो chapter है आपका, class 5th का, We Sell Overcome, यह एक poem है, और इस poem के त्रू जो है, poet हमें जो है, किस परकार का message देने का प्रियास किया है, यह आपन इस poem में जानेंगे. तो देखो, सुरू करते हैं अपन, तो सबसे पहले देखो, लिखा क्या है, देखो, recite the given lines, recite का मतलब आपको पता ही होगा, गाना, या दोरान करना, recite the given lines, यानि जो नीचे दी गई lines है, इनको आपको क्या करना है, recite करना है, with your teacher, आपके teacher के साथ, ठीक है, जैसे, हम होंगे कामि कामियाब, हम होंगे कामियाब, हम होंगे कामियाब एक दिन, ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामियाब एक दिन, ये वाली कविता है, आपने गाई होगी, सुनी होगी, अब देखो, Isn't it an inspiring poem? अब inspiring word का मतलब क्या है, प्रेरणा दाय, क्या नहीं प्रेरणा देने वाली, हमें प्रेरित करने वाली, तो क्या ये कविता हमें प्रेरित नहीं करती है, बिल्कुल प्रेरित करने वाली है, हिंदी में तो आप लोको ने सुन रखी है, बोल रखी है, आज अपने इसको English में गाएंगे, तो आप भी मेरे साथ साथ गाएं, ताकि आपकी भी प्रेक्टिस हो, और किस वर्ड का क्या पर्नसियसन होगा, और कैसे गाएंगे, ये भी आपको पता चले, तो are you ready, शुरू करें, ओके, देखो, let's read and sing the English song here, भी चलो, पढ़ते हैं, इसको गाते हैं, देखो, we shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday, oh, we shall overcome, we shall overcome someday, oh, deep in my heart, I do believe, एक बार फिर से इसको repeat करते हैं गा सकते हैं आप भी साथ साथ एक बार फिर से try करते हैं देखो वी सेल ओवर कम वी सेल ओवर कम वी सेल ओवर कम समदे ओ दीप in my heart I do believe वी सेल ओवर कम समदे वेरी गुड़ अब देखो नेक्स करते हैं वी सेल ओवर कम समदेखो नेक्स करते हैं वी सेल ओवर कम वी सेल ओवर कम समदेखो नेक्स करते हैं वी सेल ओवर कम वी सेल ओवर कम समदेखो नेक्स करते हैं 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 The truth shall make us free. The truth shall make us free. The truth shall make us free someday. Oh, deep in my heart, I do believe. The truth shall make us free someday. The truth shall make us free someday. Oh, deep in my heart, I do believe. The truth shall make us free someday. Next they go. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do believe. We shall live in peace someday. We shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do believe. We shall live in peace someday. We shall live in peace someday. दे. तो इस परकार से जो है, वो आपकी जो पोईम है, और इस पोईम को जो है, ये पोईम आपकी बेसिकली इंगलिस में है, जिसके जो पोईट है, वो पोईट जो है, पोईट का नाम आपको नजर आ रहा है, देखू. चार्ल्स अलबर्ट टेंडली. चार्ल्स अलबर्ट टेंडली जो है, इन्हों ने इस पोईम को लिखा है, और इस पोईम को जो है, हिंदी ट्रांसलेट करने का जो काम है, वो किस ने किया है? तब ही आपको बताया था. याद होगा, एक बार फिर से इसको याद करने कोसिस कीजिएगा. क्या नाम था? लास्ट में मात्वर आया था. याद आया आपको? I think याद आगया होगा. ये देखो, गिरजा कुमार मात्वर. तो ये जो गिरजा कुमार मात्वर जो है, इन्हों ने इस इंगलिस पोईम को हिंदी में translate किया. तो I hope आज ये पोईम को आपने enjoy किया, इस पोईम को जो है, अब आपको क्या करना है? recite करना है, और जो भी आपको मिलता है, जो भी आपका friend है, जो भी आपके parents है, colleague है, उनको जो है, ये पोईम recite करके सुनानी है, ताकि आपको जो है, ये learn भी हो, और आप को एक तरह के अलग से इंस्पायर करेicional के प्रेणा दे जिससे की हम भी यह लेकर जाए कि भोई हम कैसी भी परिस्टिति में क्यों न जूझ रहे हो लेकिन हम भी एक दिन काम जरूर काम्याब होंगे तो यह जो पोएम है यह हमें एक जोस, एक उमंग, एक नई जो उर्जा भरने वाली पोईम है और मैं उमीद करता हूँ कि आप जो है जब भी ऐसा समय लगे कि मैं उदास हूँ, दुखी हूँ या मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं हो रहा, उस समय इस पोईम को जरूर गाए आप में जो है एक तरह उर्जा या नया जोस बरेगा, इसी के साथ आज की पोईम को अपन, आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, थैंक यू, जै हिन, जै भारत